हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Sai Silks (कलामंदिर) IPO के बारे में, जानेंगे हर बारीक डिटेल्स इस आईपीओ से रिलेटेड। तो वीडियो से अंत तक जुड़े रहिएगा क्योंकि हम जानने वाले हैं इस कंपनी की परफॉर्मेंस, इस कंपनी की बिजनेस एक्टिविटी, ये आईपीओ कैसा रहने वाला है, सभी डिटेल्स। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने नियर एंड डियर वन से शेयर करना ना भूलें। तो Sai Silks (कलामंदिर) का आईपीओ सितंबर 20 से स्टार्ट हो जाएगा और ये क्लोज होगा सितंबर 22, 2023 को। इस कंपनी के थ्रू Sai Silks (कलामंदिर) रेज करेंगे 1201 करोड़ रुपी, जिसमें से फ्रेश इशू होगा 600 करोड़ का। इसमें रिटेल कोटा फिक्स रहने वाला है 35% पर, QIB Kota 50% और HNI Kota 15%। जैसा कि आप नाम से ही जान पा रहे हैं, ये एक तरह की एथनिक अप्रैल ब्रांड है। मेजरली ये लार्जेस्ट रिटेलर हैं एथनिक अप्रैल्स में और बेसिकली साड़ीज़ में इन साउथ इंडिया। तो जैसा कि हम बात कर चुके हैं, ये आईपीओ ओपन होगा सितंबर 20 को और क्लोज हो जाएगा सितंबर 22 को। इस आईपीओ का साइज रहने वाला है 1201 करोड़ रुपी, जिसमें से 600 करोड़ रुपी का फ्रेश इशू होगा। इसमें इक्विटी शेयर्स अप्रॉक्स होंगे 2,70,72,000 with a face value of 2 rupee each. Price band रहेगा 210 से 222 रुपी पर शेयर। इसकी NSE BSE दोनों ही एक्सचेंजेस पर लिस्टिंग होगी। रिटेल कोटा रहेगा 35% पर, QIB quota 50%, NNI quota 15%। और अगर आपको इस IPO में शेयर्स परचेज करने हैं तो आपको एक लॉट मिलेगा 67 शेयर्स का, जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट रहेगी 14,874 की। रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम आप परचेज कर सकते हैं 13 लॉट्स, शेयर्स रहेंगे 871 और अमाउंट रहेगी मैक्सिमम 1,93,362 की। SHNI minimum lot size रहेगा 14, शेयर्स रहेंगे 938 और टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगी 2,08,230। BHNI minimum जो लॉट साइज रहेगा वो रहेगा 68 का। इसमें आपको शेयर्स मिलेंगे टोटल 4,556 और इसमें इन्वेस्टमेंट रहेगी 10,11,432 की। इसकी अलॉटमेंट डेट रहेगी सितंबर 27। रिफंड्स इनिशिएट हो जाएंगे अगर ये आईपीओ आपको अलॉट नहीं हुआ है 29 सितंबर को और डीमैट में क्रेडिट होंगे अक्टूबर 3 को। इस आईपीओ की लिस्टिंग डेट है अक्टूबर। तो आइए जान लेते हैं कंपनी की बाकी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के बारे में। तो ये काफ़ी अच्छी profit मेकिंग फर्म है। इन्होंने लास्ट 3 साल के अगर रेवेन्यूज़ को देखा जाए तो काफ़ी अच्छे रेवेन्यूज़ जनरेट किए हैं। एक कंसिस्टेंसी है परफॉर्मेंस में। profit आफ्टर टैक्स भी काफ़ी अच्छे हैं, कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रही है company. Earning per share 8.11 rupee का है। Return on net worth is very good 24.56%। Net asset value है 33.02 per equity share which is very good. इस कंपनी के प्रमोटर्स हैं मिस्टर नागा कनाका दुर्गा प्रसाद चलावादी और मिस झांसी रानी चलावादी। और इस अलॉटमेंट के रजिस्ट्रार रहेंगे big share services private limited. तो जैसा कि हम आपको हमेशा एडवाइस करते हैं, ये किसी भी तरह की बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से वीडियो है। हम किसी भी वीडियो में कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन कभी नहीं देते हैं। हम सेबी से रजिस्टर्ड नहीं है। ये जो वीडियो है ये टोटली एजुकेशनल पर्पज से है ताकि आपको आपके फाइनेंसेस में हेल्प मिले। इस वीडियो के बारे में और इस IPO के बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। For more updates please press the bell icon. So let's get started with multi cap wealth.